Exercise 14.1 का question number 2, consider the following distribution of daily wages of 50 workers of a factory. Daily wages and number of workers, यहाँ पे नंबर ऑफ वर्कर्स का आप टोटल करते हो तो 50 हो जाएगा क्योंकि 50 वर्कर्स ऐसा दे दिया है, ठीक है। तो 12 वर्कर्स ऐसे हैं जिसका वेजेस 500 टू 520 के बीच में है, रुपीस में है, ठीक है। 14 वर्कर्स ऐसे हैं जिसका वेजेस 520 टू 540 रुपीस के बीच में है। 8 वर्कर्स ऐसे हैं जिसका वेजेस 540 टू 560 के बीच में है। 6 वर्कर्स ऐसे हैं जिसका वेजेस 560 टू 580 के बीच में है। 10 वर्कर्स ऐसे हैं जिसका वेजेस 580 टू 600 के बीच में है। Find the mean daily wages of the workers of the factory by using the appropriate method. Mean find करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वेजेस दिया है आपको वो 100 से ज़्यादा, जो ऑब्जर्वेशन है वो 100 से ज़्यादा है, 500 से ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम स्टेप डेविएशन मेथड यूज़ करेंगे। अप्रोप्रिएट मेथड से जाना है तो स्टेप डेविएशन मेथड यूज़ करेंगे। चलिए हम सोल्व करते हैं। इसका दो मेथड है, पहले मैं बुक का मेथड आपको समझाता हूँ, फिर बाद में एक शॉर्टकट ट्रिक मैं आपको देता हूँ, ठीक है। तो पहले बुक की मेथड से हम सॉल्यूशन सीख लेते हैं। Daily wages 500 to 520, 520 to 540, 540 to 560, 560 to 580, 580 to 600। Vertical form में लिख दिया। Number of workers F I vertical form में लिख दिया 50, ठीक है। फिर बाद में यहाँ पे क्लास मार्क फाइंड करना है एक्स आई, ठीक है। क्लास मार्क यानी mid value, this plus this by 2, 500 plus 520 by 2 करोगे तो 510 आएगा। यहाँ पे जो क्लास लेंथ है, class length is denoted by H, ठीक है। क्लास लेंथ बोलो या क्लास इंटरवल बोलो, ठीक है। तो एच इक्वल टू 20 है, तो यहाँ पे 20 20 को ऐड करते जाओ आप। 510 आपने फाइंड किया, अब 20 ऐड करो तो 530 आएगा। इसमें 20 ऐड करते हो तो 550 आएगा, इसमें 20 ऐड करते हो तो 570 आएगा, इसमें 20 ऐड करते हो तो 590 आएगा, ठीक है। फिर बाद में U I equal to X I minus A upon H, ये फॉर्मूला लिखना पड़ेगा आपको। बाकी आप डायरेक्टली यहाँ पे जो मिड में है, ठीक है, जो बीच में है वहाँ पे एज्यूम करना है। एज्यूम के लिए हमने ए लिख दिया 550, ठीक है। इसके सामने 0 लिख देने का और इसके ऊपर माइनस वन, माइनस टू, वन और टू, ठीक है, इस तरह से लिख देने का, ठीक है। ये फॉर्मूला से अगर आप करते हो तो आंसर यही आएगा, ठीक है।
तो एक्स आई यानी ये एक्स आई, ए यानी ये ए और एच यानी जो क्लास लेंथ है एच इक्वल टू ट्वेंटी वो, ठीक है। तो ये फॉर्मूला में अगर आप वैल्यू पुट करते हो तो आंसर यही आने वाला है, ठीक है। फिर बाद में F I into U I करो, this into this, F I into U I, twelve to ज़ा ट्वेंटी फोर, माइनस का साइन है तो माइनस ट्वेंटी फोर, फोर्टीन वन जा फोर्टीन, माइनस का साइन है minus fourteen, eight into zero zero, six one जा सिक्स, टेन टू ज़ा ट्वेंटी। अब इसका टोटल करो, ठीक है, summation of F I U I लिख दिया टोटल करके, ठीक है। माइनस माइनस को साथ में लो, प्लस प्लस को साथ में लो, फिर बाद में प्लस माइनस कर दो तो आपको आंसर डायरेक्टली मिल जाएगा माइनस ट्वेल्व, ठीक है, summation of F I U I. फिर बाद में फॉर्मूला में आपको वैल्यू पुट करना है, ठीक है। तो X bar equal to A plus summation of F I U I upon summation of F I into H, ठीक है। ए यानी जो हमने एज्यूम किया है वो 550 plus summation of F I U I minus twelve by summation of F I यानी 50 इंटू एच ट्वेंटी, ठीक है। तो ये आपको सोल्व करना है और आंसर लिख देना है, ठीक है। X bar equal to 545.20, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे कैलकुलेट के लिए ये ध्यान में रखो कि जीरो जीरो को यहाँ से कैंसिल आउट कर दो पहले, ठीक है। फिर बाद में नीचे 5 है तो क्या करने का, ऊपर नीचे 2 के साथ मल्टीप्लाई कर दो तो नीचे 5 टू या 10 आ जाएगा, ठीक है। फिर बाद में 12 टू या 24, ओके, 24 टू या 48, ठीक है। तो माइनस फोर्टी एट बाई टेन लिख दिया तो आएगा माइनस फोर पॉइंट एट, फिर बाद में माइनस करके आंसर लिख दो, ठीक है, तो आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब इसका एक दूसरा मैं मेथड, शॉर्टकट मेथड में आपको सिखाता हूँ। इससे भी थोड़ा शॉर्ट है मेथड, ये बुक में नहीं दिया है लेकिन बहुत इजी टू अंडरस्टैंड है, ठीक है। वहाँ पे माइनस नहीं आएगा देखो, तो वो मेथड हम सीखते हैं, ठीक है। अब सेकंड मेथड से ये सब हम सोल्व करते हैं, बहुत इजी मेथड है। यहाँ पे कोई नंबर माइनस में नहीं आएगा देखो, तो यहाँ पे क्या करना है, फर्स्ट वाले में एज्यूम करना है आपको, फर्स्ट नंबर जो एक्स आई है वो एज्यूम कर दो, उसके सामने जीरो लिख दो, फिर 1 2 3 4, तो यहाँ पे कोई माइनस में नहीं आएगा, यानी यहाँ पे माइनस में नहीं आएगा, है ना। अब F I into U I करो, Twelve into zero zero, fourteen one जा फोर्टीन, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्स थ्री जा एटीन, टेन फोर जा फोर्टी। अब इसका टोटल करो, ठीक है, तो एटी एट आया summation of F I U I, इसका total summation of F I. अब एक्स बार फॉर्मूला अप्लाई करो, A plus summation of F I U I upon summation of F I into H. A यानी five hundred ten plus summation of F I U I eighty eight by fifty into H यानी क्लास लेंथ, ओके, ट्वेंटी ट्वेंटी का क्लास लेंथ है तो ट्वेंटी, जीरो जीरो को कैंसिल आउट करो, ठीक है। अब इसको सोल्व करना है तो वो कैसे सोल्व करना है वो मैंने आगे आपको समझाया। नीचे फाइव है तो टू लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, मैं पहले यहाँ पे वन लिख देता हूँ। अब टेन लाने के लिए फाइव को टू के साथ मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो टेन आएगा, ठीक है। तो ऊपर नीचे टू के साथ मल्टीप्लाई कर दो तो नीचे फाइव टू या टेन आ जाएगा। You can easily convert into decimal fraction, ठीक है। अब फाइव टू या टेन मिल गया, अब this into this into this कर दो तो आएगा थ्री फाइव टू, नीचे टेन है तो थर्टी फाइव पॉइंट टू, फिर बाद में ऐड कर दो तो आंसर मिल जाएगा, है ना इजी। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर ज़रूर करो। हमारी चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलो ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you very much दोस्तों।